हेलो बच्चों, कैसे हैं सब लोग? घर में मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं ना? शाबाश। हम पढ़ रहे थे पाठ एक, पंख लगा उड़ जाए। तो बच्चों, पिछली कक्षा में मैंने आपको पाठ पढ़ाया था, उसका पूरा अर्थ भी बताया था और आपको प्रश्न, उत्तर और शब्दार्थ भी मैं करवा चुकी हूँ। कुछ बच्चों ने काम पूरा करके व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड किया है। आशा करती हूँ कि सभी बच्चे अपना काम पूरा कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपको करवाऊँगी इसी पाठ से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य। बच्चों, जैसे हमने देखा कि पाठ में कविता के माध्यम से कवि बच्चों की भावनाओं को व्यक्त करता है। तो बच्चे क्या करना चाहते हैं? बच्चों में एक नया जोश है, नई उमंग है और खुले आसमान में वो स्वच्छंद जीना चाहते हैं। ये हमने पढ़ा पिछली कक्षाओं में। आज मैं कुछ अभ्यास कार्य आपको करवाने जा रही हूँ। प्रश्न नंबर छह है, उत्तर विस्तार से अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। पहला प्रश्न है कि समय को अनमोल क्यों माना गया है? तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो बच्चों, जैसा आप सब जानते हैं कि समय हमारे लिए बहुत मूल्यवान है। समय धन से भी ज़्यादा कीमती है, क्योंकि यदि धन को खर्च कर दिया जाए तो वह वापस प्राप्त किया जा सकता है, जबकि समय को प्राप्त करना संभव नहीं है। समय एक बार चला जाता है तो दोबारा लौटकर नहीं आता है। समय बिना किसी रुकावट के निरंतर चलता रहता है, यह कभी किसी की प्रतीक्षा नहीं करता। इसीलिए कहा गया है बच्चों कि समय का सदुपयोग करें। मनुष्य के जीवन में समय अति महत्वपूर्ण होता है और यह समय भगवान ने हमें सीमित रूप में दिया है, इसका हमें सही प्रयोग करना चाहिए। बच्चों, अगला प्रश्न है, कुछ अलग करके दिखलाने के लिए किन गुणों का होना आवश्यक है? इसका उत्तर है, कुछ अलग करके दिखलाने के लिए आप इस प्रकार लिखेंगे कि निम्नलिखित गुणों का होना आवश्यक है। जैसे हमारे मन में मित्रता की भावना होनी चाहिए, नीति होनी चाहिए, वीरता होनी चाहिए, क्षमा होनी चाहिए, दया होनी चाहिए, हमारे मन में आत्मविश्वास होना चाहिए और कर्मपरायण होना चाहिए। बच्चों, ये सारी विशेषताएं उस व्यक्ति के अंदर होंगी जो अपने आप को कुछ अलग दिखाता है या कुछ अलग करके दिखाता है, कुछ विशेष करके दिखाता है। उस व्यक्ति वो अपने कर्म को प्रधान मानता है।
वह भाग्य के भरोसे नहीं रहता है, उसमें वीरता की भावना होती है, उसमें क्षमा और दया की भावना होती है, आत्मविश्वास कूट कूट कर भरा होता है। तो ये सारी विशेषताएँ हैं। बच्चों, प्रश्न नंबर तीन है इसमें कि कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए। मैंने आपको कविता पढ़ा दी है, आप उसका सार एक बार पिछले वाले वीडियो को देख करके स्वयं लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, कविता में किन शब्दों में समानता तथा मेलजोल के भाव व्यक्त हुए हैं? अब कविता में से हमने वो पंक्तियाँ चुनी है जिनमें हमें समानता या मेलजोल वाले भाव दिखाई देते हैं। जैसे तेरा मेरा मेरा तेरा जो है सबका हो जाए, ऊंच नीच और बैर विरोध का मन में भाव न आए, एक दूसरे की थाम कर बाहें आगे बढ़ते जाएँ, जो रोता हो उसे हंसाएँ, जो गिर जाए उसे उठाएँ, पीछे रह गया हो जो साथी हाथ पकड़ आगे ले जाएँ। ये सभी शब्द समानता और मेलजोल का भाव व्यक्त करते हैं। बच्चों, ये तो थे कुछ प्रश्न उत्तर। अब हम पढ़ रहे हैं आगे एक अनुच्छेद। मैं एक अनुच्छेद पढ़ूँगी, सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे और उस अनुच्छेद में से कुछ प्रश्न और उत्तर समझेंगे। तो अनुच्छेद इस प्रकार है। प्रत्येक मनुष्य के अंदर एक शक्ति होती है जिसे आत्मविश्वास कहते हैं। हमें इस शक्ति को जगाना है, यही हमारी सफलता का मूल मंत्र है। आत्मविश्वास का अर्थ है अपने ऊपर विश्वास रखना। यदि आपको स्वयं पर विश्वास है तो आप असंभव कार्य को भी संभव बना सकते हैं। हमारा आत्मविश्वास हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है और हमारा भय हमें पीछे की ओर खींचता है। अपना आत्मविश्वास बढ़ाइए। आपका आत्मविश्वास सभी समस्याएँ दूर करने में आपकी सहायता करेगा। तो बच्चों, इसका सार यही है कि हमें अपने अंदर आत्मविश्वास को बढ़ाना चाहिए, अपने आत्मविश्वास को मजबूत रखना चाहिए। इस पाठ में से संबंधित कुछ प्रश्न हैं, जैसे आत्मविश्वास क्या है? तो हमने पढ़ा कि आत्मविश्वास का अर्थ है अपने ऊपर विश्वास रखना। अगला प्रश्न है, असंभव कार्य संभव कैसे हो सकता है? इसका उत्तर है कि यदि आपको स्वयं पर विश्वास हो तो आप असंभव कार्य को भी संभव कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, आत्मविश्वास और भय में क्या अंतर है? बच्चों, आत्मविश्वास हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है और हमारा भय हमें पीछे की ओर खींचता है।
अगला है, मनुष्य की सफलता का मूल मंत्र क्या है? बच्चों, मनुष्य की सफलता का मूल मंत्र है कि आत्मविश्वास, जिसे हम आत्मविश्वास कहते हैं, हमें वह शक्ति को जगाता है और यही हमारी सफलता का मूल मंत्र है। प्रश्न नंबर पाँच है, आत्मविश्वास बढ़ाना क्यों आवश्यक है? हमें आत्मविश्वास जगाना इसलिए आवश्यक है ताकि हम आपका आत्मविश्वास आपके जीवन में आने वाली सभी समस्याओं को दूर करने में आपकी सहायता करता है।